हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम एयर पोल्यूशन, जो कि आपकी एक ऑप्शनल subject है, बोले तो कॉमन subject, और ये बहुत से कॉलेज में चलती है ऑप्शनल के रूप में, और बाकी बहुत सारे कॉलेज में ये ऑप्शनल नहीं पढ़ाई जाती है। तो जिस भी कॉलेज में ऑप्शनल पढ़ाई जाती है air pollution and noise pollution करके, वो लोग ये वीडियो देख सकते हैं और, और उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल ये वीडियो रहेगा आपके Semester Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से। और इसमें एक चीज़ और है कि आप इसमें देख रहे होंगे, जो भी आप ये टॉपिक देख रहे हैं, टॉपिक आपके सेम रहते हैं, बस ये है कि आपका जैसे यूनिट ए फर्स्ट में कई सारे टॉपिक हुए, तो आपको मेन चीज़ है कि आपको टॉपिक वाइज पढ़ना है कि जैसे एयर पोल्यूशन हो गया तो उसका कंपोजिशन क्या है, स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर क्या है, ऐसा करके आप यूनिट फर्स्ट में या unit first second third fourth चार यूनिट में बना दिया, इसमें देखिए तीन ही यूनिट बनाए, तो आपको मेन चीज़ टॉपिक से मतलब है, ठीक है। तो इसमें हम पार्ट फास्ट, पार्ट फर्स्ट जो है कोशिश करेंगे कि कंप्लीट कर हो जाए, नहीं कंप्लीट होता है तो आप सेकंड पार्ट में इसको देख सकते हैं। तो इसको स्टार्ट करते हैं। देखिए आगे यहाँ पे आपका क्वेश्चन, जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगा वो यहाँ पे हम कोशिश करेंगे देखने की। फालतू में टाइम का जो है वेस्टेज करना कोई मतलब नहीं है, क्योंकि टाइम आपके पास कम ही रहता है। आप सोचते हैं कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा हम पढ़ लें, और मेन मोटो यही रहता है। तो आप यहाँ पे देखेंगे कि जो है ये क्वेश्चन है आपका, what is air pollution, फिर है discuss the composition of atmosphere. तो एयर पोल्यूशन क्या होता है और उसके आपको डिस्कस उसके बारे में बताना है, जो भी कंपोजिशन है एटमॉस्फेयर का, एटमॉस्फेयर किस किस चीज़ों से बना हुआ है, उसके कंपोनेंट्स या कंपोजिशन बताना है उसका। तो एयर पोल्यूशन होता क्या है ये सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे कि सिंपल सी डिफिनेशन आप सबको पता रहती है कि वायु प्रदूषण क्या होता है। वायु जब प्रदूषित हो जाती है उसी को वायु प्रदूषण कहते हैं। वायु प्रदूषण होता किस किस कारण से है तो यही देखेंगे हम। एयर पोल्यूशन समझ ही रहे हैं। तो सिंपल है, pollution is an undesirable change in the physical, chemical और biological characteristics of air, water and soil that may harmfully affect the life और create a potential life hazard of any living organism specially for man. अब इसको आप ये नहीं कि जो जो लिखा है वही आप लिखेंगे, सिंपल समझ लीजिए, उसके बाद अपने वर्ड्स में लिख सकते हैं इसको। तो जो पोल्यूशन होता है वो आपकी जो भी केमिकल, बायोलॉजिकल या फिजिकल जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एयर हैं, एयर की जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनको चेंज कर दे। ओके, अनडिजायरेबल चेंज मतलब ना चाहते हुए भी उसकी जो प्रॉपर्टी हो एयर को मतलब गंदा कर दे। अगर अच्छी हवा है तो वो गंदी हो जाए किन्हीं भी कारणों से, और वो हो सकता है आपका जैसे air है, वाटर है, सॉइल है, ये सारे इफेक्ट करते हैं इसको, air pollution को। ओके, तो create a potential life hazard of any living living organism को मेनली जैसे मैन हो गया आपका, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म है। जैसे प्लांट्स वगैरह को आप छोड़ दें तो मैन जो है एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म को जो है इफेक्ट करे और हार्मफुल उसको, उसके लिए हार्मफुल इफेक्ट पैदा करे, उससे हम क्या कहते हैं, air pollution कहते हैं। Air आपकी पॉल्यूटेड हो रही है इसमें मेनली ये समझिए। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद आप देखिएगा एक और डेफिनेशन इसकी दी गई है, pollution is a unwanted alteration to the earth natural resource usually with a negative impact of human health और लाइफ स्टाइल। मतलब निगेटिव इसके पॉइंट ऑफ व्यू हूँ air pollution के, जो आपके लाइफ स्टाइल को जो है या हेल्थ को इफ़ेक्ट करें, उसी को हम जो है कह सकते हैं कि ये पॉल्यूशन है। और उसमें पॉल्यूशन कई टाइप के होते हैं, air, वाटर, तो इसमें मेनली हम air से रिलेटेड जो भी पॉल्यूशन होगा उसको हम air pollution बोलेंगे। अब फिर है कंपोजिशन ऑफ एटमॉस्फेयर। तो एटमॉस्फेयर के कंपोजिशन कौन-कौन से हो सकते हैं जिससे मिलके बनी हुई है, तो देखते हैं clean air is made of nitrogen. जो आपकी स्वच्छ हवा है वो किससे मिलके बनी हुई, nitrogen, oxygen and argon with traces of other gases such as carbon dioxide. इसमें और भी गैसेस हो सकती हैं जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड भी हो सकती है। फिर but nature natures try to balance the natural composition of environment which is disturb by human being. मतलब नेचर्स में जो प्रकृति में बैलेंस ना होने के कारण जो भी नेचुरल कंपोजिशन है उनका बैलेंस इन्वायरमेंट में ना होने के कारण आपका ह्यूमन बीइंग मतलब जो मनुष्य का जीवन है या लाइफ है वो आपकी डिसबैलेंस हो रही, मतलब कहने का ट्राई टू बैलेंस मतलब बैलेंस नहीं रहती है। ट्राई टू बैलेंस, उसको बैलेंस करने के लिए हम ये सारे कंपोजिशन एक जितनी मात्रा में होने चाहिए उतने होने चाहिए, उससे अगर ज़्यादा है या कम है तो ये आपके जो इन्वायरमेंट को अफेक्ट करते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है plants and forest have an important contribution in it because it takes harmful carbon dioxide in respiration and releases life giving oxygen. अब देखिए यहाँ पे प्लांट जो लेते हैं वो क्या लेते हैं आप जानते होंगे, प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और हम लोगों को ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है, तो दोनों लोग एक दूसरे पे डिपेंड है, मतलब बराबर दोनों का कंट्रीब्यूशन है रेस्पिरेशन में यूज करते हैं। और रिलीजेस लाइक गिविंग ऑक्सीजन, जो प्लांट्स होते हैं वो ऑक्सीजन देते हैं और लेते क्या है कार्बन डाइऑक्साइड, ये मेनली यहाँ पे इनका रोल हो गया। फिर देखिए the nature accepts general exploitation but unusual exploitation harms air composition badly. Air composition अगर आपका सही नहीं है तो ये भी बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं अफेक्ट करेगा, उसी को एक्सप्लॉइट एक्सप्लॉइट करेगा। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे कंपोजिशन दिया गया है। देखिए एक बार एलिमेंट दिया गया है और कितने पीपीएम जो है, पीपीएम मतलब होता है पार्ट्स पर मिलियन, तो कितने पीपीएम नाइट्रोजन चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, ये सारी इसकी जो एक क्वांटिटी है ये मुश्किल ही है याद होना, याद नहीं होगा, बाकी देख लीजिए आप, अगर याद हो जाते हैं तो एक दो लिख दीजिएगा, बाकी आप इतना लिख देंगे थ्योरी में बहुत है।
सबसे देखिए कम नाइट्रस ऑक्साइड होता है जीरो पॉइंट फाइव, हाइड्रोजन होता है। ये सारी जो आपकी आर्गन है, नियॉन है, ये जो लास्ट ग्रुप एटीन ग्रुप की जो गैस होती है, ये इनका जीरो ग्रुप से बोलते हैं, उनका कंपोजिशन मतलब कम ही मात्रा रहती है, देख सकते हैं यहाँ पे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए आप। अब इसी में एक दो पॉइंट दिए गए हैं according to World Health Organization W H O बोल सकते हैं क्या होता है air pollution results mainly gaseous emission industry, मतलब कैसे कैसे ये होता है। तो आपकी जो इंडस्ट्री होते हैं उससे निकलने वाले जो गैस होते हैं वो इफेक्ट करते हैं, या थर्मल पावर स्टेशंस जो होते हैं, ऑटोमोबाइल्स, डोमेस्टिक कंबस्टन्स या स्मोक, फायर, ये सारी चीज़ें आपकी एयर, एयर को जो है, अ, गंदा करती हैं और पॉल्यूट करती हैं। तो इससे एयर पॉल्यूटेंट्स फैलता है एटमॉस्फेयर में, इनटू एटमॉस्फेयर लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। फिर our atmosphere covers the earth as a blanket, जो एटमॉस्फेयर होता है वो अर्थ को एक कंबल की भांति, जैसे कंबल होता है उसी टाइप से उसको ढके हुआ है। तो अगर वो गंदा होगा, इफेक्ट होगा, तो आपके अर्थ पर रहने वाले जो, अ, मनुष्य उनको भी दिक्कत होगी। तो combination of various gases which protects living being, जैसे अल्ट्रावायलेट रेडिएशन हो गया, वो आपको एटमॉस्फेयर जब ढका हुआ है अर्थ से तो वो उसको बचाता है। This atmosphere help in spreading radio waves as medium. तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। फिर देखिए discuss the sources of air pollution. अब जो है सोर्स आपको बताना है एयर पोल्यूशन के कौन-कौन से सोर्स हो सकते हैं जिनकी वजह से जो वायु प्रदूषण है या एयर पोल्यूशन है वो फैलता है, होने के कारण मतलब बता सकते हैं कौन से स्रोत हो सकते हैं, कौन-कौन से सोर्स हो सकते हैं। तो source of environment, environmental pollution, okay. तो इसमें देखिए after starting industrial revolution society began, मतलब यहाँ समझ सकते हैं कि जो इंडस्ट्री आपकी होती हैं उनसे निकलने वाले जो भी गंदे होते हैं, डिस्पोज्ड होते हैं, वेस्ट, अ, मटेरियल होते, वो जब आपके पानी में मिल जाते हैं या पृथ्वी पर आते हैं नीचे आपके, तो पानी से मिलके उसको गंदा करते हैं। These waste accumulate in environment and cause pollution, ये आपका पोल्यूशन फैलाते हैं। और फिर ये सारे पॉइंट आप समझ रहे हैं, वही है पॉल्यूशन के बारे में ही लिखना है आपको। Pollution is undesirable change in air, मतलब ना चाहते हुए भी एयर का चेंज हो जाना वाटर या सॉइल में, इसी अफेक्ट करना हेल्थ को, सर्वाइवल करना जीवन के लिए, activity of human other organism सबको इफेक्ट करता है, ये लिख सकते हैं आप। इस सोर्सेज में लिख दीजिएगा आप, मेनली जो नेचुरल सोर्स होता है, मैन मेड सोर्स होता है। तो मैन मेड में आप क्या बोल सकते हैं कि जैसे इंडस्ट्री हो गई, ये सारी चीज़ें हो गई। और नेचुरल में बोल सकते हैं कि जैसे कि such pollution takes place naturally cannot be stopped but they can management correctly time through prediction. मतलब इसको आप पूरी तरीके से तो नहीं मतलब रोक सकते हैं, जो नेचुरल आपका पोल्यूशन होगा, एयर पोल्यूशन होगा, उसको आप बस ये प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि कब होता है, उसको थोड़ा उसके प्रति आप पहले से क्या कह सकते हैं, मैनेजमेंट उसका कर सकते हैं, बाकी उसको पूरी तरीके से स्टॉप नहीं कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे लैंड स्लाइडिंग, अब लैंड स्लाइडिंग है उसको आप रोक नहीं सकते हैं, बस उसके लिए कुछ चीज़ें जैसे वृक्षारोपण किया जाता है कहीं कहीं, और इस सारी जो, अ, ग्लोबल वार्मिंग को कम करिए, इससे जो है दिक्कतें आपकी थोड़ी सी कम हो सकती हैं बस। वॉल्केनिक एक्सप्लोजन मतलब ज्वालामुखी का जो फटना होता है या स्टॉर्म होती हैं, ये सारी चीज़ें आप एकदम स्टॉप नहीं कर सकते, जो भी नेचुरल पॉल्यूशन होगा। According to their nature they can be divided into three parts. अब जो नेचुरल पॉल्यूशन है उसको डिवाइड किया गया है बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स, फिर है स्लो बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स, फिर है नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स। तो बायोडिग्रेडेबल में वो आएंगे जैसे नेचुरली डिकम्पोज, जो नेचुरल के साथ डिकम्पोज हो जाए by temperature, air humidity, bacteria, animals के कारण, जैसे कि rubbish produce by human being everyday life, जो भी हम वेस्ट मटेरियल निकलता है किचन से या जो भी लैट्रिन बाथरूम का जो भी निकलता है, कार्डबोर्ड या पत्तियां हो गई, वेजिटेबल्स, डर्टी वाटर हो गया, ये सारी चीज़ें आपकी बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट्स, मतलब इनको वे, अ, पूरी तरीके से मतलब क्या कहते हैं गल जाएंगी, ये ख़त्म हो जाएंगी। और स्लो जो स्लो मतलब तो कुछ पार्ट उनका ख़त्म होगा, कुछ बच जाएगा, मतलब जैसे प्लास्टिक हो गई, अ, कुछ प्लास्टिक होंगी लॉन्ग टाइम तक, जैसे ओरिजिनल फॉर्म और लॉन्ग टाइम कुछ टाइम तक मतलब रखी जाएंगी तो पूरी तरीके से नहीं ख़त्म होंगी, लेकिन कुछ मात्रा में ख़त्म हो जाएगी या उनके लिए बहुत ज़्यादा टाइम हमें देना पड़ेगा, तो वो डिग्रेडेबल हो जाएंगे पॉल्यूटेंट्स। ओके, और नॉन बायोडिग्रेडेबल में आ जाएंगे आपके जैसे कि जैसे नॉन बायोडिग्रेडेबल जो पॉल्यूटेंट्स होंगे उनमें आपका जैसे कि हो गया फॉर लेड हो गई, मरकरी हो गई, एच जी जिसे बोलते हैं, एल्युमिनियम हो गई, या एटॉमिक एंड जो न्यूक्लियर वेस्ट होता है वो हो गया आपका नॉन डिग्रेडेबल, वो पूरी तरीके से आप ख़त्म नहीं कर सकते। ओके, फिर है man made pollution. Man made pollution में कौन कौन such pollution is found in milking more than the necessity of natural resources unnaturally by man, urbanization, जैसे अर्बनाइजेशन बहुत ज़्यादा शहरीकरण हो रहा है, ठीक है, या औद्योगिकरण हो रहा है, इंडस्ट्रियलाइजेशन बोल सकते हैं, इंडस्ट्री का लगना, आर the chief reason, ये मतलब आपके मुख्य रीजन हो सकते हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन याद कर लीजिए, तीन मेन याद कर लीजिए जो मैन मेड पोल्यूशन हो सकते हैं। अर्बनाइजेशन हो गया, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, और आपका लिख सकते हैं जैसे कि डिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन से भी आपका एयर पोल्यूशन ज़्यादा होता है। ओके, ये भी इसमें लिख सकते हैं आप। फिर देखिए इंडस्ट्रियल रबिश होता है, सीवेज, कटिंग ऑफ फॉरेस्ट, ये देखिए कटिंग ऑफ फॉरेस्ट, डिफॉरेस्टेशन को ही कटिंग ऑफ फॉरेस्ट बोलते हैं, मतलब, अ, पेड़ों को काटना, कम करना। ओके, तो ये आपका था फर्स्ट पार्ट। और इसमें देखिए कुछ पार्ट है मैन मेड एयर पोल्यूशन, हमने बता ही दिया कौन कौन सोर्स होते हैं। जैसे इसमें अब यहाँ आप समझ, समझा सकते हैं, जैसे ट्रांसपोर्टेशन हो गया, ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन होगा उससे भी आपका दिक्कत होगी। इंडस्ट्रियल भी मैंने बता दिया, और तो इसमें सारे आप वही पॉइंट, अर्बनाइजेशन हो गया, ये सारे पॉइंट लिख दीजिएगा।
और बाकी हम नेक्स्ट पार्ट में जो है करेंगे इसका। बाकी आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, जैसे इसके व्यू आते हैं उसी हिसाब से हम दूसरा वीडियो डालेंगे। अगर आप लोग वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा और अपने कमेंट में बताइएगा कैसा लगा वीडियो। अगर कुछ चीज़ें मतलब छूट रही हैं या कुछ कम हो रहा है या कुछ नहीं बता पा रहा हूँ वो भी आप कमेंट करेंगे, जिससे कि मैं इसमें सुधार कर सकूँ। ओके, तो दोस्तों thanks सभी को देखने के लिए, जो भी जितना वीडियो देखें उसके लिए बहुत बहुत thanks, और शेयर करिएगा अपने दोस्तों में। और नेक्स्ट वीडियो मैं तभी लाऊंगा जब मतलब आप उसमें कमेंट करेंगे कि हाँ ठीक है, दूसरा चाहिए, नहीं चाहिए तो मैं नहीं डालूंगा। Okay, thank you so much.